नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करो और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपको जो क्वेरी है आपके यहाँ पर बच्चों के रिगार्डिंग और आने वाले कल के रिगार्डिंग और घर में चलने वाले तकलीफ परेशानी को निजात के रिगार्डिंग, इसके विषय में आगे चर्चा किया जाएगा। लेकिन सर्वप्रथम यहाँ पर आते हैं फिंगर के लेंथ के विषय में। ओवरऑल पाम के एनालिसिस के दौरान इन सारी क्वेरीज का भी आंसर दिया जाएगा। तो सर्वप्रथम देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो बहुत ही इमीडिएट एक्शन लेने की टेंडेंसी को इंडिकेट करता है। इस कंडीशन में ये इम्पेशेंट टाइप का नेचर दे देता है, जिसके कारण जो कुछ चाहिए अभी चाहिए, जो कुछ करना है अभी करना है वाला व्यक्तित्व यहाँ देखने को मिलता है। और इस कंडीशन में थोड़ा मनमौजी किस्म का व्यक्तित्व, थोड़ा ज़िद्दीपन और अंततः अपने बुद्धि या अपने खुद के मन के मुताबिक काम करने जैसे योगों को यह निर्मित करता है। जब भी सेकंड एंड थर्ड फिंगर के बीच में गैप मेंटेन होता है तो इस कंडीशन में कभी भी अपने थिंकिंग के रिगार्डिंग कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाते। इसलिए ऐसे जातक सुन सबकी लेंगे, सबके विचारों में हाँ भी मिलाएंगे, लेकिन अंततः करेंगे अपने मन की और अपने विचारों पर ही अंततः अमल करते हुए देखने को मिलते हैं। शॉर्ट फिंगर एक एनर्जी लेवल बहुत अच्छी देता है, जिसके कारण यह लंबी आयु भी यहाँ पर इसलिए प्रदान कर रहा है और आने वाला कल जो है बहुत अच्छा दिखाई भी पड़ रहा है। उसके पीछे रीज़न ये है कि शॉर्ट फिंगर एक प्रकार से बहुत ज़्यादा यहाँ पर मेहनती किस्म का व्यक्तित्व भी देता है। तो किसी भी प्रकार के मेहनत, पराक्रम या हठ से आप जैसे जातक पीछे नहीं हटते हैं और अपने खुद के बलबूते और खुद के मेहनत के क-, यहाँ पर बलबूतों पर जीवन में ज़्यादा तरक्की करते हुए या फिर अपनी इच्छा मनोकामना को पूर्ण करते हुए आगे बढ़ते हुए देखने को मिलते हैं। तो शॉर्ट फिंगर की वैसे अच्छी बात यही है कि ये व्यक्ति को हिम्मत नहीं हारने देता है, ज़रूरत अच्छी देता है। जहाँ पर सब लोग हार मानते हैं, घुटने टेकते हैं, वहाँ पर ऐसे जातक अड़िग रहते हैं। लेकिन एक नेगेटिव पॉइंट यही होता है कि जल्दबाजी हड़बड़ी में बना बनाया काम भी बिगड़ते हुए फिर देखने को मिलता है। इसलिए इस कंडीशन में थोड़ा सा सब्र रखें, शांतिपूर्वक सारा काम करें, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस अपने ऊपर ना लें, स्थिति अपने आप सबके सब सामान्य आपकी हो जाएगी। लिटिल फिंगर की लेंथ जो है थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर्थ तक पहुंच रहा है, तो इस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल या मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट बहुत बढ़िया होता है। बिजनेस सेंस या लक ये बहुत बढ़िया देता है, किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, किस परिस्थिति में क्या निर्णय लेना है, ये सारे कॉम्बिनेशन ऐसा मरकरी फिंगर बहुत अच्छा देता है। और जो भी काम अपने हाथ में लेते आए हैं सब में हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन भी किया है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, दोनों की लेंथ तकरीबन सेम है। ये एक प्रकार का रिसर्चिंग नेचर देता है और डीप थिंकिंग यहाँ पर्सनैलिटी को बिल्ड करता है, जिसके तहत हर बात के जड़ तक जाना, खुद के ख्यालों में रहना, कुछ ना कुछ नया करते रहना, नए विचारधाराओं पर काम करना, ये सब व्यक्तित्व में देखने को मिलता है। फर्स्ट फिंगर और सेकंड फिंगर जब भी इस प्रकार से मर्ज होती है तो धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति को ये उत्पन्न करने लगता है और फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला मित्रतापूर्वक स्वभाव को भी दर्शाती है। तो हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, इन केस रिश्ता थोड़ा बहुत बिगड़ा भी तो अंततः अपने सारे रिश्तों को संभाल लिया। ये सारे कॉम्बिनेशन साफ-साफ यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं, ये डेवलप क्लियर कट ना होने के कारण थोड़ा यह कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है। डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते, किसी न किसी व्यक्ति विशेष की गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। और जो फेलेंजर्स है वो डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़िया होता है। थंब का साइज शॉर्ट होने के कारण बहुत जल्दी आवेश में आना, बहुत जल्दी इमोशंस बाहर निकलना, बहुत जल्दी अपने लिए गए निर्णय और बनाए गए योजना में परिवर्तन करना, flexible nature and attitude personality होना, रात गई बात गई वाला व्यक्तित्व होना, क्योंकि पुरानी बातों को लेकर के बैठे रहने की आदत आप जैसे जातकों में नहीं होती है। यव का चिन्ह है लेकिन ओपन है, तो ये क्या करता है कि जीवन में पैसा तो अच्छा देता है लेकिन रोक नहीं पाते हैं, एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। और इस कंडीशन में आध्यात्मिक रुचि होता है लेकिन उधर भी संपूर्ण तरह ध्यान नहीं दे पाते। तो हमेशा इसको इस कंडीशन में कोशिश करना चाहिए कि सत्संग, भजन, कीर्तन या तमाम तरह के धर्म ग्रंथ के विषय में थोड़ा रुचि को बढ़ाइए, थोड़ा इसके प्रति एकाग्रता को बढ़ाइए। इसके द्वारा आपके जीवन में बहुत ज़्यादा सकारात्मक जो है बदलाव देखने को मिलेगा। जैसे घरेलू जीवन सुखी होने लगेगा, आंतरिक रूप से संतुष्ट होने लगेंगे, शारीरिक पीड़ा या कष्ट जो भी कुछ है वो भी खत्म होने लगेगा। मन से प्रसन्न व सुखी जब आप होने लगेंगे तो आपके जीवन में और ज़्यादा कहीं ना कहीं समृद्धि और ज़्यादा खुशहाली और आपके द्वारा आपके पूरे घर परिवार में और ज़्यादा कहीं ना कहीं प्रगति देखने को आपको मिलने लगेगा। इस कंडीशन में हमेशा रोज़ सुबह टहलना चाहिए और इस कंडीशन में सात बजे या उसके पहले अगर टहलते हैं तो बहुत अच्छी बात है। साथ ही साथ ओम का उच्चारण करना या कम से कम ओम नमः शिवाय सुनना, गायत्री मंत्र को सुनना बहुत ही इस कंडीशन में शुभ फलदायक होता है। मैं आपको एक लिंक भेजूंगा व्हाट्सएप पर, उसको डेली सुनने से बहुत ज़्यादा इंटरनल पीस एंड हैप्पीनेस आपके जीवन में आएगा। और जो भी लड़ाई झगड़ा या तकलीफ परेशानी जैसी स्थिति उत्पन्न हो रही है, सिर्फ सुनने मात्र से वो स्थिति जो है ख़त्म होने लगती है। इतना अच्छा वो स्त्रोतम है। तो आप इन सब चीज़ों पे थोड़ा ध्यान देंगे तो ये मोक्ष प्राप्ति के योगों को भी प्राप्त होने योग्य जो है सक्षम होता है। पाम का जो साइज़ है वो फैला हुआ है और लंबाई में ज़्यादा है, तो आप जैसे जातक अपने जीवन को संपूर्ण तरीके से जीने वाले होते हैं। इसका तात्पर्य यह होता है कि मन का तकरीबन सब काम कर पाते हैं। अगर देखा जाए तो मन का कोई भी काम पेंडिंग नहीं होता है, मन की सारी इच्छा पूर्ण अंततः हो ही जाती है। और शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत अच्छे से करते हुए या फिर बोल करके खाने वाले, बोल करके प्रगति करते हुए जीवन में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इंस्पिरेशन, मोटिवेशन लाइफ टाइम आपके अंदर ज़्यादा रहा, तो आपने दूसरों को बहुत मोटिवेट भी किया और बहुत सही ढंग से सारे काम को संभाला। जो भी ज़िम्मेदारी आपके ऊपर है उसको बहुत मजबूती से आपने संभाला। ये सारे कॉम्बिनेशन इस प्रकार का जो स्ट्रक्चर है पाम का दे रहा है। ये थोड़ा सा पाम जो है फायर हैंड एलिमेंट में आ जाता है, तो इस कंडीशन में थोड़ा ये इम्पल्सिव, इमोशनल और इम्पेशेंट नेचर को क्रिएट करता है। किसी प्रकार का रिस्ट्रिक्शंस लाइफ में पसंद नहीं करते हैं। Open minded type of personality, independent type of nature को ज़्यादा बिल्ड करता है और हमेशा अपने काम में वेराइटी करना या वेराइटी लेकर के चलना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अभी आते हैं पाम के क्लोजअप पे, तो एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत कराया जाएगा। तो यहाँ पर अब बात करेंगे आपके जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग। तो जुपिटर माउंट पहली बात तो आपको जो डेवलप्ड है वो कम है। जब भी गुरु पर्वत विकसित कम होता है तो हमेशा जीवन में परिवार के संबंधित संघर्ष मौजूद होता है। बचपन में भी बहुत ज़्यादा सुख सुविधा या फिर बहुत ज़्यादा संतुष्टि नहीं मिली हुई होती और शादी के तत्पश्चात भी कहीं ना कहीं संघर्ष मौजूद होता है, यानी फैमिली से उतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल पाता जितना एक्सपेक्ट करते हैं। और इसके अलावा जो यहाँ पर आड़ी रेखाओं की श्रृंखला है, ये आपको धार्मिक बनाएगी, ये आपको कहीं ना कहीं दयालु किस्म की प्रवृत्ति देगी। और यहाँ पर एक प्रोग्रेस लाइन है जिसको रेखा इस प्रकार से काट रही है, जिसका तात्पर्य होता है कि इच्छा मनोकामना को पूर्ण होने में कोई ना कोई तकलीफ, अड़चन, बाधा अपने ही किसी व्यक्ति के द्वारा आती है। तो इसी का जो रेमेडी या सजेशन है वो आपको व्हाट्सएप पर भेजा जाएगा, वो आपको रेगुलर सुनना है। उसके बाद आपके जो गुरु की स्थिति वो धीरे धीरे अच्छी होगी या फिर गुरु जो ग्रह है वहाँ से ब्लेसिंग्स आना शुरू होगा। और फिर उसके बाद आपको घर परिवार के रिगार्डिंग कोई भी ऐसी तकलीफ परेशानी है या असंतुष्टि है वो सब आपका दूर होना शुरू हो जाएगा। शनि की स्थिति की बात की जाए तो शनि पर जो ये लंबी रेखा चल गई है, ये लंबी आयु का किरदार निभाती है और ये रेखा गारंटी देती है कि आप अंततः अपने जीवन में संतुष्ट व सुखी हो जाएँगे। इस कंडीशन में सेवा बच्चों से अंततः अच्छे से मिल पाती है और इच्छा मनोकामनाओं की सारी की सारी पूर्ति होती है, क्योंकि ये जो शनि की भाग्य रेखा है ये दर्शाती है कि आपके जीवन भर कर्म कहीं ना कहीं अच्छे रहे हैं, इसलिए अंततः आपका जो समय रहेगा वो कहीं ना कहीं सुख में बीतने वाला है। इसलिए यहाँ पर आपकी उम्र भी जो है तकरीबन 80 और उसके आसपास तक अच्छी दिखाई पड़ रही है और सेवा जल्द ही आपको आपके बच्चों से मिल पाएगा। अगर भाग्य रेखा के विषय में और देखा जाए तो यहाँ देख सकते हैं कि दो प्रकार की भाग्य रेखा चल रही है, एक जीवन रेखा से निकली हुई है और एक इंडिपेंडेंटली चल रही है और यह कनेक्टेड है आपके मून से। तो मून की जो भाग्य रेखा होती है ये क्या करती है कि बाहरी दुनिया लोगों से सहयोग बहुत अच्छा दिलाती है और मन का सारा काम करवाती है और शादी के तत्पश्चात कहीं ना कहीं कंफर्ट बढ़ता है। अब ये रेखा यहाँ पे बीच में पहले ही रुक गई, फिर ये दोनों के दोनों जो रेखा यहाँ पर मजबूती से चलना शुरू हुई, उस समय आपका समय था तकरीबन 36। तो 36 की उम्र से आपने अपने जीवन जीवन में कहीं ना कहीं प्रगति धन के विषय में, कार्य क्षेत्र के विषय में अच्छा प्रारंभ किया और दो भाग्य रेखा यानी खुद के मेहनत और एक अनदर अर्निंग सोर्स, इसके द्वारा आप प्रगति करते गए। तो जब डबल लाइन चलती है तो ये डबल सोर्स ऑफ अर्निंग को और एक से ज़्यादा माध्यमों से धनार्जन होने के साथ साथ काम करने की युति को खुद के मेहनत और दूसरों के सहयोग से आगे बढ़ने जैसे योगों को निर्मित करता है। अब जो ये सेल्फ मेड लक लाइन है, ये देख सकते हैं कि ये हृदय रेखा पर रुकी, बाकी जो दूसरी रेखा वो प्योरली शनि तक पहुँच पाई, तो अंततः इच्छा मनोकामना की संपूर्ण जो पूर्ति है वो यहाँ पर होते हुए देखने को मिलता है। और उसके बाद जब सेपरेट कोई अनदर लाइन इस प्रकार से निकलती है हृदय रेखा से, तो इसे ट्रुथ लाइन कहते हैं। इस कंडीशन में झूठ, फरेब, दिखावटीपन, धोखेबाजी जैसी चीज़ों से दूर होते हैं और ये न्यायप्रिय किस्म का व्यक्तित्व भी देता है। तो कई मर्तबा एकदम कटु वचन या सत्य वचन बोल देने वाले भी देखने को मिलते हैं, लेकिन इस कंडीशन में जो है बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता। अंततः ये रेखा अपॉर्चुनिटी भी देती है ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो सके। तो यही रेखा जो है, इसी रेखा के बिहाफ पे बार बार आपको कंफर्मेशन दिया जा रहा है कि आपका अभी जो समय है वो कहीं ना कहीं बहुत सुधरने वाला है और तमाम तरह का सुख समृद्धि और संतुष्टि आपको आपके बच्चों के द्वारा, आपके घर परिवार के द्वारा मिल पाएगा, या जो इच्छा मनोकामना है वो निश्चित रूप से पूर्ण होने वाली रहेगी। अब इधर भी जो दो भाग्य रेखा चल रही है, ये इस बात को भी दर्शाती है कि आपके जीवन में जो सहयोग है किसी न किसी का छत्तीस के बाद में बहुत अच्छा जुड़ने लगा, तो उनके भी सहयोग के कारण और उनके आपके साथ देने के कारण भी आपकी भाग्य रेखा में मजबूती आई। एक बार बहुत ज़्यादा ही मानसिक तनाव और धन हानि की जो योग है वो यहाँ पर बनता दिखाई पड़ रहा है उम्र फोर्टी वन से लेकर के तकरीबन फोर्टी थ्री के बीच में। तो उस पीरियड में सबसे बड़ी एक राहु की रेखा काट करके गई है। और मानसिक तनाव की स्थिति उम्र अड़तीस में भी आई थी, इकतालीस में भी आई थी और चौवालीस में भी आई थी। फिर उसके बाद से भाग्य रेखा की फिर स्थिति ठीक हुई और अभी कुल मिलाकर के भाग्य रेखा चल ठीक रही है। तो देखा जाए तो किस्मत या किसी प्रकार के सहयोग में कोई कमी ना होने के कारण अंततः संतुष्टि निश्चित रूप से प्राप्त होगा। इसके अलावा जो आड़ी रेखाएं यहाँ पर है, ये सब के सब एक प्रकार से धीरे धीरे कर जीवन में होने वाले प्रगति व उन्नति को दर्शाता है। ये सीढ़ीनुमा आकृति होती है जो इस बात को दर्शाती है कि आप जैसे जातक बहुत ज़्यादा संघर्ष करते आए हैं बचपन से ही और स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस हुआ है, एकदम सडनली कोई ग्रोथ नहीं हुआ है, धीरे धीरे कर स्थिति जो है आपकी सुधरी है। और इस कंडीशन में थोड़ा सा ये नेचर जो है इमोशनल देता है, लेकिन थोड़ा सा हिडन टाइप का नेचर भी दे देता है, अपने इमोशंस को थोड़ा सा हाइड कर लेते हैं। यहाँ पर सूर्य के ऊपर जब भी एक से अत्यधिक रेखा रुक रुक करके चलती है तो बार बार काम में परिवर्तन करने के योग्य निर्मित कर देता है। जॉब में बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं हो पाती है क्योंकि फोकस में कमी या स्किल्स में कमी या डेडिकेशन में कमी होने के कारण जॉब में सिक्योरिटी नहीं मिल पाती है, तो ग्रोथ जॉब में होता ही नहीं है और बार बार काम, ध्यान या मन भटकने जैसे योगों को यह निर्मित करता है। तो फोकस किसी चीज़ में अच्छे से ना होने के कारण कंसिस्टेंटली कोई काम नहीं हो पाता है। और वहीं बात करेंगे मरकरी का, तो यहाँ पर जब एक से अत्यधिक रेखा होती है तो ये बहुत मीठी बोली, आकर्षित व्यक्तित्व और अपनेपन के एहसास को दर्शाता है। आप जब भी किसी से बातचीत करेंगे बहुत जल्दी अपने बातों से किसी को प्रेरित, प्रभावित, आकर्षित या बांधे रखने की जो सक्षमता है, इस प्रकार का मरकरी बहुत अच्छा देता है। इवन ओल्ड एज में भी यहाँ पर अर्निंग करते हुए देखा है, जैसे आप जैसे जातक देखने को मिलते हैं। लोगों से कहीं ना कहीं घिरे रहते हैं या फिर लोगों का हमेशा जीवन में आना जाना लगा रहता है। बहुत लोगों का भला कर पाने में, उनकी मदद कर पाने में, साइकोलॉजिकल वे से या मोटिवेशन के वे से किसी भी तरह से मदद कर पाने में सक्षम होते हैं। और आप जैसे जातकों को जो है अन्न दान करते हुए भी बहुत ज़्यादा प्रगति देखने को मिलता है। अन्न किसी भी प्रकार का जब भी दान करेंगे जीवन में खुशहाली बढ़ेगा आपके, धन बढ़ेगा आपके। हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति गुड सेंस ऑफ ह्यूमर को भी क्रिएट करता है। बोलचाल की कला से एक प्रकार से निर्णय लेने तक की जो सक्षमता है उसमें ये सुधार देता है। और यहाँ जो आपकी हृदय रेखा है वो एकदम सीधे चल रही है, जो गुरु से और मंगल दोनों से जुड़ी हुई है। तो गुरु से जुड़ने के कारण ये आशावादी किस्म का व्यक्तित्व देता है। कर्मठ व पराक्रमी व यहाँ पर एक प्रकार से कर्म प्रधान व्यक्तित्व देता है। तो आप जैसे जातक अपने काम को ज़्यादा तवज्जो देते हुए प्रैक्टिकल लॉजिकल पर्सनैलिटी के ज़्यादा दिखाई पड़ते हैं और मंगल से कनेक्शन होने के कारण गुस्सा खराब रहता है। ऊपर की तरफ झुकने के कारण ये सारी रेखा थोड़ा आपको आध्यात्मिक रुचि, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति देगी, लेकिन आपको जो बेसिक नेचर है वो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल लॉजिकल ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है। अपने काम से काम रखना, फिजूल में किसी के फटे में टांग ना अड़ाना और एक प्रकार से फोकस्ड व कॉन्सेंट अपने काम के प्रति कंसंट्रेशन अच्छा रखना, ये कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिख रहा है। माइंड लाइन यहाँ पर जो आपकी इंडिपेंडेंट हो रही है थोड़ी सी लेट हो रही है, यानी आप कहीं ना कहीं उम्र 24 और 25 तक फैमिली के ऊपर या दूसरों पर डिपेंडेंट ज़्यादा थे। उसके बाद आपकी जो माइंड लाइन है यहाँ पर इंडिपेंडेंट हुई और फिर आपके माइंड लाइन में एक एक डिक्लाइन आना शुरू हुआ और वो समय आपके जीवन का तकरीबन 36 ही है। उसके बाद से आप थोड़े डीप थिंकर हो गए, हर बात के जड़ तक जाना, कुछ ना कुछ सोचते विचारते रहना, खुद के कल्पनाओं में रहना, डे ड्रीमिंग टाइप का नेचर हो जाना, ये सारे कॉम्बिनेशन ही देता है। और उसी समय जो है आपको तकरीबन इकतालीस और चौवालीस में थोड़ा मानसिक तनाव भी आया था। यहाँ पर जब भी माइंड लाइन इस प्रकार से डिक्लाइन जाती है तो ये क्रिएटिविटी को बढ़ा देता है। तो ऐसे जातक हमेशा नए नए प्रकार के काम करना पसंद करते हैं, ना कि एक ही काम को कंटिन्यू करना पसंद करते हैं। कहीं ना कहीं सोचने समझने की जो सक्षमता अच्छी है उस कारण से क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक क्वालिटी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलती है। अगर यहाँ पर आपने ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग किया या किसी बात को लेकर के बेफिजूल की चिंता की तो ये nervousness, mental stress, pressure, anxiety सब चीज़ देगा। लेकिन अगर कहीं ना कहीं आपने अपने आप को बिजी रखा किसी भी काम में तो ये जो माइंड लाइन है आपको उस बात के जड़ तक लेकर के जाएगा, हर बात के जड़ तक लेकर के जाएगा। बहुत गहन अध्ययन कराता है इस प्रकार का मस्तिष्क रेखा। और एकाएक जो डिक्लाइन हुई है तो किसी न किसी प्रकार की घटना, दुर्घटना या फिर मानसिक कष्ट की आसार जो है छत्तीस के बाद में भी दिखाई दे रहा है कि कोई ना कोई बात से आप कहीं ना कहीं आघात ज़्यादा हुए थे छत्तीस के बाद में, जिसके बाद एकाएक माइंड लाइन जो है आपकी डिक्लाइन हो गई, जिसके कारण किसी न किसी बात को लेकर के बहुत ज़्यादा गहन अध्ययन या सोच विचार में आप पड़े हैं।
इसके अलावा जो आपका बचपन रहा वो कहीं ना कहीं कष्ट में ज़्यादा रहा। घरेलू तकलीफ परेशानी से लेकर के शारीरिक कष्ट, ये सब चीज़ें आपने देखी थी। उम्र 24 के बाद से जीवन रेखा में, में शुभ परिवर्तन होना शुरू हुआ। जीवन रेखा के उपरांत जो सहयोगी रेखा उत्पन्न हो, हुई वो समय आपके जीवन का तकरीबन 30-31 था। तो इस समय आपको दूसरों का, बाहरी दुनिया लोगों का सहयोग अच्छा मिलने लगा, जिससे इच्छा मनोकामना की पूर्ति होने लगी। और यहाँ पर ये रेखा जो है बीच में आकर के धुंधली हो गई। तो जब भी ऐसी रेखा धुंधली होती है तो जीवन साथी का जो साथ है एकाएक चला जाता है, नहीं तो किसी ना किसी का जो सपोर्ट सिस्टम होता है लाइफ में वो एकदम से कम होता है। लेकिन यहाँ पर एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि अगर ये रेखा ऐसे धुंधली होते होते यहाँ पर ख़त्म हो जाती तो फिर किसी का सहयोग नहीं ही मिलता। लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि अनेकों रेखाएं एक साथ आ रही है, तो अभी आपको आपके डॉटर का या दूसरों का और आपके सन का भी इवन सपोर्ट डेफिनेटली मिल पाएगा। और देखिए इसकी सारी की सारी रेखाएँ एक्टिव होने लग रही हैं और लाइफ लाइन देखिए और ज़्यादा लंबी होने लग रही है। तो जब सहयोग मिलता है अपने लोगों का, प्रेम दुलार प्यार और अपनापन मिलता है, तो उम्र लंबा होना ही है, स्वास्थ्य अच्छा होना ही है, मन व्यक्ति का खुश होना ही है। तो उसके ये सारे इंडिकेशन को दर्शा रहा है और ये समय आपके जीवन में हार्डली सेवेंटी वन के आसपास तक आ जाएगा। उसी समय आपकी जो है जीवन रेखा और सहयोगी रेखा बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो उसी समय से अच्छा खासा सहयोग मिलेगा। यहाँ पर अंतरुणी मंगल की स्थिति अभी भी बहुत बढ़िया है, तो शारीरिक गठन, बल ऊर्जा अथवा मानसिक बल दोनों ठीक है। फिजिकल फिट, मेंटली अलर्ट दोनों यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और जीवन रेखा में देखेंगे तो दो दफ़ा जो है आपकी मंगल की रेखा काट के गई है। एक तो यहाँ काटी है तकरीबन 30 से लेकर के 32 के बीच में और एक काटी है अड़तीस, छत्तीस से अड़तीस के बीच में। तो इन दोनों समय में शारीरिक कष्ट और घरेलू जो है परेशानी आपके जीवन में आया था। और धन हानि बता ही चुके हैं, बयालीस से चौवालीस के बीच में था। शुक्र की स्थिति भी विकसित ठीक है, जो सुख सुविधा युक्त जीवन शैली देती है, परंतु इतनी आड़ी रेखा बहुत ज़्यादा ही अनावश्यक चिंता और घर के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी देती है। इसलिए जो व्यक्ति जैसा उसको वैसे ही एक्सेप्ट कर लें, किसी से बहुत ज़्यादा उम्मीद ना लगाएं, कुल देवी देवता का आराधना करें, कन्याओं को भोज कराएं, ये सारी चीज़ें करने से, या फिर लक्ष्मी जी की भी आराधना कर सकते हैं। तो शुक्र की स्थिति जब ठीक होने लगती है तो घर परिवार में सुख सुविधा, समृद्धि व संपन्नता जो है बढ़ने लगता है, और जिसके तहत तमाम तरह के प्रसिद्धि, समृद्धि और इच्छा मनोकामना की पूर्ति भी यहाँ पर होते हुए फिर देखने को मिलती है। और जो बेफिजूल की इतनी सारी चिंताओं की रेखाएं दिख रही है, ये फिर दिखना कम हो जाता है या ख़त्म ही हो जाता है। इसलिए थोड़ा सा अपने ऊपर जो है कॉन्फिडेंस रखें। आपके जीवन में जो है संघर्ष एक प्रकार से सड़सठ की उम्र में बढ़ना शुरू हुआ, जो अभी तक चल ही रहा है, लेकिन विश्वास रखें 71 से बहुत ज़्यादा स्थिति आपकी बेस्ट होने वाली है। और चंद्र की जब भी भाग्य रेखा होती है या फिर चंद्र की रेखा मस्तिष्क रेखा से जुड़ जाए तो इस कंडीशन में काल्पनिकता बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। खान पान, घूमने फिरने के शौकीन ज़्यादा होते हैं, खुद के कल्पनाओं में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, सोचते बहुत ज़्यादा हैं, उसके कंपेरिजन में कर थोड़ा सा कम पाते हैं। इसलिए बेफिजूल की चिंता जैसी चीज़ों से तो इस कंडीशन में जितना ज़्यादा एक प्रकार से अपने आप को मानसिक रूप से बिजी रखते हैं, सीखते हैं या फिर कहीं ना कहीं भीड़ में होते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा ही मानसिक और आंतरिक रूप से आपको संतुष्टि देगा। अकेले नहीं रहना है, ये खाली दिमाग नहीं रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बस इतना ध्यान रख लिया, आपका मन क्या है, मन चंद्र है, चंद्र की स्थिति ठीक हो गई तो मन ऑटोमेटिकली ठीक होना है। जीवन में पैसा आया ठीक लेकिन रुक नहीं पाया क्योंकि मनी ट्रायंगल इनकम्प्लीट है। इसीलिए अभी भी जो है पैसों की स्थिति कुल मिलाकर के ठीक ही बनी रहेगी। इसलिए थोड़ा सा जो है अपने एक प्रकार से धन के विषय में ध्यान न देते हुए अपने मन के विषय में आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दीजिए अभी कि आप किस काम से बहुत ज़्यादा संतुष्टि प्राप्त कर रहे हैं और थोड़ा कहीं ना कहीं लोगों में एंगेज होना या फिर एक प्रकार से सात, सात्विकता के अंतर्गत धर्म से या फिर अध्यात्म से कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंगेज होना आपको आवश्यक है। लेफ्ट हैंड में देखेंगे तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि कितने बड़े बड़े कष्ट आपके जीवन में आए थे। ये देखिए कितना बड़ा बड़ा राहु का रेखा काट के जा रहा है और इतना बड़ा राहु का रेखा शारीरिक कष्ट से लेकर के मानसिक परेशानी और धन हानि तीनों योगों को निर्मित करता है। और अगर इन समय की बात करें तो सबसे ज़्यादा कठिन समय आपके जीवन में जो प्रारंभ हुआ था वो समय था तकरीबन पैंतीस, चौंतीस और पैंतीस, और ये लगातार आपको चौवालीस के समय तक दिक्कत दी थी। पैंतीस से चौवालीस के बीच में लगातार तीन बड़े झटके, तीन बड़े घटनाएं, दुर्घटनाएं और एक प्रकार से मानसिक अशांति, ये सब आपको, इन सब चीज़ों से आपको गुजरना पड़ा था। उस समय तो सहयोगी रेखा थी तो आप दूसरों के सहयोग से, डिवाइन हेल्प से निकल गए थे। और फिर उसका जो है लाइफ लाइन की स्थिति ठीक जहाँ होना शुरू हुई तो ये फेल करके चलना शुरू हो गई। फेल करके जब भी जीवन रेखा चलती है तो वो समय जीवन में ज़्यादा शांति प्रिय नहीं होता है, वो समय थोड़ा सा कष्टदायक होता है, और शारीरिक रूप से हो, घरेलू जीवन की तरफ से हो या किसी दूसरे भी कारण से हो, ये फेल करके चल रहा है, फिर एकाएक ये बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गया। तो जब ये स्मूथ होने लग गया तो ये सीधे इस बात को दर्शा रहा है कि जितना भी कष्ट अभी तक चलता रहा वो सब अब खत्म होने वाला है। और यहाँ पर भी दो भाग्य रेखा चल रही है, यानी दो काम में माहिर, दो काम से धनार्जन और दो लोगों का सहयोग, ये सब जीवन में आपके बहुत ज़्यादा बढ़ा था छत्तीस की उम्र के बाद से। और सूर्य की स्थिति तकरीबन ठीक है, तो आपने जो भी काम किया पूरी ईमानदारी के साथ किया, कोई भी व्यक्ति आप पे उंगली नहीं उठा सकता है और एक प्रकार से बहुत ज़्यादा निष्ठावान, नि-, नियमित रूप से चलने वाला व्यक्तित्व भी यहाँ पर यह दर्शा रहा है। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।